Dear students, I am Chakradhar Singh Naugachia. We were dealing objective questions. तो आइए हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को डील करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, and the nightingale is dumb and the dash will not come. इसमें क्या भरा जाएगा? तो चार विकल्प आपको दिया गया है। नंबर ए में ट्रॉल्स, बी में प्राउंस, सी में एंगल एंड डी में डिस्ट्रेस दिया हुआ है। तो आपका यह जो प्र-, यह जो प्रश्न है, यह पंक्ति जो है now the leaves are falling fast से ली गई है, और आप जब उसमें देखेंगे तो इस लाइन के बाद and the nightingale is dumb के बाद एंड द एंगल के यहाँ जो है डैश, इस जगह एंगल मिलेगा। क्या मिलेगा? Angel. Angel not, angel will not come, यानी इसका आंसर एंगल हुआ, यानी सी हुआ। क्या हुआ? सी। अब हम दूसरे प्रश्न को टेकअप करते हैं। Who was light of step and heart. यह कवि के लिए है कि कौन है, कवि ने किसको कहा है light of step and heart. तो यह एन एपिटाफ का क्वेश्चन है और इसमें कवि ने ए ब्यूटीफुल लेडी को, जिसके बारे में उन्होंने वर्णन किया है उस कविता में, उस पोएम में, ए ब्यूटीफुल लेडी के बारे में, इसलिए इसका आंसर यही होगा, ए ब्यूटीफुल लेडी। इसमें आपका आंसर हो गया ए। थैंक यू। अब चलते हैं, all that Johnson's had was the dash. यह आपको द अर्थ स्टोरी से ली गई है यह पंक्ति, और जॉनसन जो थे, यहाँ जॉनसन्स दिया हुआ है, इसका मतलब है जॉनसन जो दंपत्ति थे उनके लिए सब कुछ क्या था भाई, उनके लिए सब कुछ अर्थ ही था, अर्थ। इसलिए इसका जवाब आ गया A, earth. Johnson was a peasant, Johnson was a farmer. तो फार्मर के लिए सबसे बड़ा चीज क्या हो सकता है? तो वह अर्थहीन होगा, पृथ्वी होगी, खेत हो गए, जमीन होंगे, बस यही हो गया अर्थ। आइए अब चौथा प्रश्न है, question number fourth is, Gandhi ji died at the hands of a fanatic on. Gandhi ji मारे गए, मरे बेचारे, तो किनके हाथों से मरे? एक उग्रवादी, आ, कोई थे, उनके द्वारा मारे गए। तो कहते हैं कब मारे गए? एक फनाटिक हैंड जो थे उनके हाथों जो मारे गए, तो कब मारे? ये तो सब कोई जानते हैं, गांधी जी मारे गए थे कब भाई? थर्टीएथ जनवरी 1948, 30 जनवरी 1948 को। इसलिए आपका सही आंसर हो गया सी, क्योंकि सी नंबर में सप्लाइड है thirtieth January 1948। Correct answer is C. आगे बढ़ते हैं हम लोग। The Gitanjali was written by, the Gitanjali was written by. तो गीतांजलि तो बड़ा फेमस रचना है, कहते हैं किन की रचना है, इस पर तो नोबेल पुरस्कार भी मिला है भारत को। तो यह रचना रविंद्रनाथ टैगोर जी की है और रविंद्रनाथ टैगोर जी को इसी रचना पर नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है, इसलिए इनका सही आंसर हो गया, correct answer is number D, Rabindranath Tagore. Thank you. आगे फिर आइए अब हम लोग प्रश्न नंबर छह पर आते हैं। तो ये प्रश्न है, Langland is a well known writer of dash English literature. यानी पूछ रहे हैं लैंगलैंड साहब जो थे, लैंगलैंड जो थे वे एक अच्छे राइटर थे, उसको जाने जाते हैं, तो किस एज के? तो आप जानते हैं इंग्लिश को तीन भागों में बांटा गया है। एक था ओल्ड इंग्लिश, दूसरा था मिडिल इंग्लिश और तीसरा है मॉडर्न इंग्लिश। तो आप जान लीजिए लैंगलैंड साहब मिडिल इंग्लिश लिटरेचर के वेल नोन राइटर हैं, इसलिए सही आंसर हो गया, करेक्ट आंसर is middle, और यह आपको डी नंबर में दिया हुआ है, इसलिए D is correct answer, option D is correct answer. आगे आते हैं, the Wasteland, Wasteland was written by, यानी वास्टलैंड जो है, द वास्टलैंड, वह किनके द्वारा लिखा गया है? यह आपको लिखा गया है, बड़ा ही, अ, फेमस ये रचना है इनकी वास्टलैंड, और यह लिखा गया है टी एस इलियट के द्वारा। किसके द्वारा? टी एस इलियट के द्वारा। और टी एस इलियट आपको बी नंबर में सप्लाई है, इसलिए ऑप्शन बी इज करेक्ट, यानी the Wasteland was written by T S Eliot. The Wasteland is written by T S Eliot. Thanks. आगे बढ़ते हैं। Summer in Kolkata, Summer in Kolkata is collection of poems by, question के अनुसार यानी समर इन कोलकाता किनके कलेक्शन है, किनके पोएम्स का कलेक्शन है, ये पूछा जा रहा है। तो आप जान लीजिए यह collection summer in Kolkata Kamala Das के द्वारा लिखा गया है, यानी उनका ये कलेक्शन है कमला दास का। और तो हम लोग कहेंगे summer in, summer in Kolkata is a collection of poems by Kamala Das, और यह ऑप्शन आपको ए नंबर में सप्लाई है, इसलिए option A is correct answer. Thank you. आगे बढ़ते हैं। जाक a marriage proposal, question number 9 है, a marriage proposal was written by, a marriage proposal जो सिलेबस में है वह किनके द्वारा लिखा गया भाई? तो वह रिटर्न किया गया है एंटोन चेखव के द्वारा। किसके द्वारा? एंटोन चेखव के द्वारा। और एंटोन चेखव, यह ऑप्शन सप्लाई है आपको डी नंबर में, इसलिए Option D is correct answer, Anton Chekhov. हो गया कि a marriage proposal was written by, a marriage proposal is written by Anton Chekhov. आगे देखते हैं प्रश्न नंबर टेंथ, दस, यह क्या लिखा हुआ है? I believe that the civilization India has evolved not to be beaten in the world. यह सेंटेंस कह रहा है कि मुझे विश्वास है कि इंडिया की सिविलाइजेशन जो है वह मात नहीं खाया है उसने इस संसार में, इस दुनिया में। इंडिया का सिविलाइजेशन कहने का मतलब है इंडिया, भारतीय सभ्यता आगे रहा है और अभी भी उनकी वह सभ्यता की कांत, वो जो जबरदस्त चीज है वो सभ्यता सर्वोपरि रहा है पूरी दुनिया में। तो यह लाइन पूछ रहा है कि यह लाइन किसका है, किस पार्ट से लिया गया है। यह लाइन लिया गया है आपको इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से। किससे लिया गया है? इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से। तो हम लोग कहेंगे I believe that the civilization and culture India has evolved not to be beaten in the world is from Indian civilization and culture. और यह ऑप्शन ए में सप्लाइड है, इसलिए option A is correct answer. Thank you. अब देखते हैं अगला क्वेश्चन है, the taming of dash animals made life much pleasant. तो किस प्रकार के पशु का पालन किया गया जिसने किसानों के जीवन को सुखी बनाया? तो यानी मनुष्य के अति लाइफ को हाँ प्लीजेंट, किसने मानव के जीवन को ज्यादा सुखी बनाया? तो यहां आंसर होगा टेमिंग ऑफ डोमेस्टिक एनिमल्स, यानी हम पालतू बनाए जब पशुओं को, तब मनुष्य का जीवन जो हुआ वह ज़्यादा सुखी हुआ। तो यहाँ हो गया taming of domestic, taming of domestic हो गया। टेमिंग ऑफ डोमेस्टिक ने जीवन को सुखी बनाया डोमेस्टिक एनिमल्स ने। यहाँ हो गया the taming of domestic animals made life much pleasant. तो आंसर आपको डोमेस्टिक सप्लाई है डी में, इसलिए करेक्ट ऑप्शन इज डी। आगे बढ़ते हैं। Was it cowardice that I dared not kill him is from. यह किस कविता की पंक्ति है? आपको कविता सप्लाई है, पोएम्स है supply, song of myself, the soldier, snake और फायर हिम। तो इसमें आपको स्नैक आंसर सही है और स्नैक जो है वह सी नंबर में सप्लाई है, इसलिए correct answer is C. Correct option is C, snake. आते हैं David Copperfield was written by. David Copperfield is a novel. David Copperfield एक उपन्यास है और वह लिखा गया है चार्ल्स डिकेंस के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया है? चार्ल्स डिकेंस के द्वारा। इसलिए हम लोग कहेंगे David Copperfield was written by Charles Dickens. तो करेक्ट आंसर आपको सी नंबर में है चार्ल्स डिकेंस, इसलिए करेक्ट ऑप्शन इज सी। आगे बढ़ते हैं। English developed into a single standard. एक मात्र स्टैंडर्ड का रूप लिया इंग्लिश ने, विकास किया। किनके समय में, किनके इंग्लिश ने? तो वहां क्वींस इंग्लिश होगा। क्वींस इंग्लिश ने सिंगल स्टैंडर्ड का रूप लिया, डेवलप किया। तो answer, correct answer is Queen's English, that is supplied in option A. Hence A is the correct answer.
अब आइए हम लोग पंद्रहवां प्रश्न को डील करें। यह है the voice of a few women raised in the in warning can not be heard, dash dash dash. यह प्रश्न, यह पंक्ति जो है आपको a child is born chapter का है और उसमें आप देखेंगे इस पंक्ति को, इसके आगे आपको आएगा यह पंक्ति सी नंबर वाला, over the humming and throbbing of our machines. तो इसका पूरा हो गया, करेक्ट आंसर हो गया over the humming and throbbing of our machines. यह सप्लाई है आपको सी नंबर में, इसलिए correct option is C. Correct option is C. Thanks. आगे बढ़ते हैं। W H Auden won the dash prize in 1948। आप जब डब्ल्यू एच ऑडेन की जीवनी को पढ़ेंगे तो उसी में आपको यह लाइन दी हुई है कि W H Auden, W H Auden won the dash prize, तो पुलित्जर प्राइज। उन्होंने 1948 ईस्वी में पुलित्जर प्राइज को जीता था, यानी पुलित्जर प्राइज को पाया था। उनको उस सम्मान से सम्मानित किया गया था, वह प्राइज मिला था, इसलिए correct answer is Pulitzer and it is supplied in option A. Hence option A is your correct answer. Thanks.